आज ही डाउटनेट आप डाउन्लोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Physics, Chemistry, Biology डाउट्स का सपाया बस अपना फोन उठाओ, क्वेशन की फोटो कीचो क्रॉप करो और तुरंथ वीडियो सेलीशन पाओ डाउन्लोड नाओ सवाल है कि चार अमोनिया पांच ऑक्सिजन के साथ रियाक्ट करके 6 वाटर और 4 नाइटरोजन ऑक्साइड हमें देता है अब क्वेशन क्या है कि जब एक मोल अमोनिया और एक मोल ऑक्सिजन रियाक्ट करेंगे तो इन में से कौनसी कंडिशन पॉसिबल हो सकती है तो इस टाइब के क्वेशन में हमें पहले निकालना होगा कि लिमिटिंग रियेजन्ट कौन सा होगा लिमिटिंग रियेजन्ट वो होगा जो रियाक्शन के अकर होने पे खतम हो जाएगा या जो कम amount में present होगा limiting reagent अब यह समझते हैं कि limiting reagent हम पता कैसे लगाएंगे कि कौन है क्योंकि reaction देखने से तो कम amount में हमें ammonia ही लग रहा है कि ammonia की सिरफ 4 mol है और oxygen के 5 mol है तो ammonia limiting reagent है नहीं हम ऐसे नहीं decide कर सकते हैं अब देखो 4 ammonia 5 oxygen के साथ react करता है अपना product बनाने के लिए ठीक है तो एक ammonia कितने के साथ react करेगा कितने oxygen के साथ unitary method लगाया 5 by 4 तो यह निकल के आया 1.25 oxygen के साथ पर हमें oxygen provided कितना है केवल 1 mol और हमें 1 mol ammonia के साथ react करने के लिए कितना oxygen चाहिए 1.25 यानि कि हमारे पास 0.25 mol of ammonia sorry mol of oxygen कम है तो कम amount में हमारे पास कौन सा है oxygen तो हमारा limiting reagent कौन सा है oxygen तो अब एक mol oxygen तो completely consume हो गया हमें 0.25 mol of oxygen और चाहिए कि हमारा एक mol ammonia के साथ oxygen react करे और product फॉर्म करे तो oxygen is completely consumed ये बिलकुल करेक्ट है consume भी हो गया है और कमी भी रह गई है इसकी कि हमें थोड़ा और चाहिए था ammonia is completely consumed अब ammonia तो completely consumed हो ये नहीं पाया क्योंकि एक ammonia को react करने के लिए 1.25 oxygen चाहिए था था हमारे पास के वल एक mol तो ammonia is completely consumed नहीं हो सकता बोथ 1 और ये भी नहीं और ये भी नहीं तो करेक्ट ऑप्शन इस क्लास 11-12 से लेके नीट के लेवल तक 10 मिलियन से जाद स्टुनेंट का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा